Welcome back to my YouTube channel Fasotila Fantila. आज हम बनाएँगे क्रिस्पी आलू मसाला डोसा। एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल में हर डोसा होगा एकदम परफेक्ट क्रिस्पी। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। इसके लिए हम ले रहे हैं उड़द दाल। उड़द दाल धुली वाली ले रहे हैं यहाँ पर। अगर हम छिलके वाली लेते हैं तो उतने साफ़ डोसे नहीं बनते। और चावल। मेज़रमेंट के लिए हमने एक कटोरी ली है। आप कोई भी बर्तन ले सकते हैं, बस अमाउंट सही होना चाहिए। तो एक कटोरी हम ले रहे हैं उड़द दाल, हमने एक बर्तन में डाल ली है और दूसरे बर्तन में हम ऐड कर रहे हैं चावल। यदि आप उसना चावल लेते हैं तो बहुत ही अच्छे डोसे बनते हैं, पर यहाँ पर उसना चावल अवेलेबल नहीं है, इसलिए मैं सिंपल चावल ही यूज़ कर रही हूँ। ये हुआ तीन कटोरी चावल। यदि हम इडली बनाते हैं तो एक कटोरी यदि दाल है तो उसका तीन गुना चावल लेते हैं, पर यहाँ पर हम डोसे बना रहे हैं तो इसमें हम पाँच गुना लेंगे। मीन्स एक कटोरी दाल और चावल जो है वो पाँच कटोरी लिया। अब इसे दो तीन पानी से वॉश कर लिया अच्छे से।
अब इसमें पानी डालकर पाँच से छः घंटे के लिए इन्हें भिगो कर रखेंगे। देखिए ऊपर हम स्पेस खाली रखते हैं, भिगोने से ये अमाउंट बढ़ जाता है ताकि भीगने के बाद ये गिरे नहीं। तो हमने इस तरह से ढक करके इन्हें रख दिया है पाँच से छः घंटे के लिए।
पाँच घंटे हो चुके हैं और दाल और चावल दोनों सोख हो चुके हैं, रेडी हैं अब ये ग्राइंड करने के लिए। तो सबसे पहले हम इनका जो ऊपर का पानी है वो निकाल देते हैं। चावल भी देखिए क्वांटिटी में ज़्यादा दिख रहा है जितना हमने भिगोया था, तो इसका भी पानी हम एक बार निकाल देंगे। और अब मिक्सर जार में डालकर इसे ग्राइंड करेंगे। इन्हें बारीक हमें ग्राइंड करना है, बारीक पीसना है। जब इडली के लिए हम इसे ग्राइंड करते हैं तो थोड़ा सा दरदरा रखते हैं, पर अगर डोसा के लिए कर रहे हैं तो हमें बारीक लेना है। तो ये दाल और चावल दोनों ग्राइंड हो चुके हैं हमारे। हाथ से चाहें तो हम टच करके देख लें, अगर चावल दरदरा लग रहा है तो इसे एक बार और ग्राइंड कर लें। अब एक बर्तन में निकाल लेते हैं जिसमें कि हमें इन्हें फर्मेंटेशन के लिए रखना है। तो बड़ा बर्तन लेंगे।
क्योंकि फर्मेंटेशन के बाद में ये ऊपर तक बढ़ जाता है, ज़्यादा हो जाता है। देखिए दाल और चावल दोनों के पेस्ट को हमने इस तरह से मिक्स कर लिया है। मिक्स यहाँ करना बहुत ज़रूरी है। तीन से चार मिनट तक कंटिन्यूसली मिक्स करें ताकि फर्मेंटेशन अच्छे से हो। बस ढककर हम फिर से रख देते हैं इसे छः से सात घंटे के लिए। यदि आप ठंड में बना रहे हैं तो इसमें मेथी के दाने डालकर रखें ताकि फर्मेंटेशन अच्छे से हो। ये छः घंटे हो चुके हैं, देखिए रेडी है हमारा, फर्मेंटेशन हो चुका है। अब इस बैटर में हम मिलाएँगे थोड़ी शक्कर, एक चम्मच। इससे क्रिस्पी बनते हैं और कलर भी बहुत अच्छा आता है हमारे डोसे का। ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक, बस मिक्स कर लें। अच्छे से ये डिज़ोल्व हो जाना चाहिए। कंसिस्टेंसी ठीक करने के लिए इसमें थोड़ा पानी और ऐड करेंगे। बस देखिए इतनी ही कंसिस्टेंसी रहे, रेडी है बैटर। अब बनाएँगे स्टफिंग। इसके लिए तीन मीडियम साइज़ आलू लिए हैं, उबाल के छिलका उतार लिया है। दो बड़ी प्याज ली है, राई, करी पत्ता और हरी मिर्च पाँच से छः बीच से कट कर लिए हैं। प्याज को इस तरह से लंबे पीसेस में कट किया है। कढ़ाई में तेल डालकर गर्म होने पर सबसे पहले हम डालते हैं राई। राई चटकने पर इसमें डालेंगे हम करी पत्ता, हरी जो मिर्च हमने कट करके रखी थी वो, और ऐड करेंगे अब हम प्याज। इसे भूनते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बस हल्का भूनना है। दो से तीन मिनट में थोड़ा सा प्याज कच्ची रहनी चाहिए। हल्दी पाउडर, मिर्च पाउडर और एक चम्मच किचन किंग मसाला ऐड किया है इसमें। मिक्स करेंगे। देखिए प्याज हो चुकी है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे मैश किए हुए आलू। पूरा अच्छे से मिक्स करें और ऐड कर रहे हैं हम स्वादानुसार नमक। यहाँ एक चम्मच नमक मैंने लिया है तीन आलूओं में। थोड़ा सा नमक हमने डोसे के बैटर में भी ऐड किया है, तो हिसाब से ही डालेंगे। और बस लास्ट में हम डालेंगे इसमें धनिया पत्ती। रेडी है हमारी स्टफिंग, बैटर भी रेडी है। अब तवे पर हम थोड़ा सा ग्रीसिंग करेंगे और फिर गर्म होने पर इसमें डालेंगे पानी। कपड़े से तवे को पोंछ देंगे और बैटर डालेंगे। बैटर को मैं एक ही डायरेक्शन में फैला रही हूँ, इससे डोसा परफेक्ट बनता है। हाई टेम्परेचर पर रखा है अभी गैस को और अब मीडियम किया है जैसे इसमें कलर आया और थोड़ा सा ऑयल डाला। देखिए कितनी आसानी से ये निकल जाता है, तवे में कहीं भी नहीं चिपकता है। बीच में हमने रखा है स्टफिंग और देखिए फोल्ड किया है ना, बिल्कुल ही रेस्टोरेंट स्टाइल डोसा, एकदम क्रिस्पी। इसी तरह से हम और डोसे रेडी कर लेते हैं। चाहें तो स्टफिंग बीच में रख के हम इसे दोनों तरफ से फोल्ड करके भी दे सकते हैं।
यदि आपको रेसिपी पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर यदि पहली बार है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। देखिए कितना बढ़िया कलर दे रहे हैं ये हमारे डोसे, क्योंकि टेम्परेचर हमारा बिल्कुल सही है। यदि टेम्परेचर आपका कम ज़्यादा होता है तो उतने परफेक्ट डोसे नहीं रेडी होते हैं। यदि आप पेपर डोसा ले रहे हैं तो इसे थोड़ा सा दूसरे तरफ़ भी पलट कर सेंक लें। तो बस इंजॉय करिए सांभर और चटनी के साथ में।